नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं targetcrackexam. दोस्तों, रेलवे भर्ती 2018 वाले कैंडिडेट्स के लिए जो कि वेटिंग लिस्ट में दोस्तों, Waitingspecial वीडियो। जी हां दोस्तों, एक आरटीआई का रिप्लाई आया है कि यहाँ पे replacement panel की DEMAND ऑलरेडी की जा चुकी है। बट दोस्तों, आप उस आरटीआई का जो रिप्लाई था उसमें देखने के बाद कैंडिडेट्स के दिमाग में ये भी डाउट आ रहा है कि DEMAND इतनी पहले हो चुकी है तो अब तक पैनल क्यों नहीं आया। दोस्तों, इन सभी चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। बट दोस्तों, जो भी हो है तो ये खुशखबरी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जिसे अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस करिएगा हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। वीडियो पसंद आए तो उसको इसको लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे एक आरटीआई का रिप्लाई मेरे ही ग्रुप में आया है। दोस्तों, यहाँ पे कैंडिडेट्स के द्वारा शेयर किया गया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आरटीआई का रिप्लाई है उत्तर पश्चिम रेलवे जोधपुर, जो कि दोस्तों rrbajmer के अंतर्गत आता है। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं आरटीआई का पूरा जो यहाँ पे होता है नंबर वो दिया गया है। आरटीआई का रिप्लाई यहाँ पे इकतीस आठ दो हज़ार बीस का है, सहायक जन सूचना अधिकारी उत्तर पश्चिम रेलवे जोधपुर का है। यहाँ पे आप विषय में देख सकते हैं पूरी दी गई इसमें सिंपल सी दोस्तों अब यहाँ पे हम देख लेते हैं। उपरोक्त विश्व विषयानुगत संबंधित पत्र द्वारा आवेदक श्री अजय पचपन छप्पन द्वारा सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत चाही गई सूचना के संदर्भ में निम्नवत अवगत करा, करा दिया जाए कि दोस्तों यहाँ पे पहला जो पॉइंट लिखा है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, जोधपुर मंडल द्वारा पत्र दिनांक तेईस एक दो हज़ार बीस द्वारा replacement panel की मांग की जा चुकी है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ा पॉइंट है कि replacement panel की मांग ऑलरेडी 23 जनवरी 2020 को ही की जा चुकी है। दोस्तों बाकी के क्वेश्चन इसमें दूसरा वाला क्वेश्चन क्या था दोस्तों, मेरे पास क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ आरटीआई का रिप्लाई आया था, वो भी मेरे ग्रुप में ही पड़ा था, इसलिए मैं आपको वीडियो बना के बता रहा हूँ। ये मेरे द्वारा आरटीआई नहीं लगाया गया है जिसमें मैं आपको ज़्यादा डिटेल से क्वेश्चन बता सकूँ। अगर किसी कैंडिडेट के पास क्वेश्चन हो तो वो भेज सकता है, इसके बाद हम इसको वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है, एएलपी पद के हेतु निर्धारित परीक्षण सफलतापूर्वक समाप्त करने के पश्चात ही नियमित नियुक्ति प्रदान की जाती है। मतलब दोस्तों अजमेर बोर्ड के कैंडिडेट्स को बहुत ही ज़्यादा इस बात का डाउट था कि बहुत जगह से ये सुनने में आया था कि नॉन टर्नअप मतलब जो नॉन ज्वाइनिंग होंगे उनकी जगह ही replacement panel आएगा, जो कि आरआरबी की तरफ बोला जाता था। तो दोस्तों यहाँ पे अजमेर वाले कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा परेशान थे क्योंकि उनकी ज्वाइनिंग पहले हो गई थी, इसके बाद जेई का रिजल्ट आया है। तो उस केस में ये होता था कि छोड़ने के बाद यहाँ पे कैंडिडेट्स को सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे क्लियर लिखा गया है कि ट्रेनिंग सफलतापूर्वक समाप्त करने के बाद ही उनको नियुक्त माना जाता है। और दोस्तों जोधपुर मंडल द्वारा तेईस एक दो हज़ार बीस को यहाँ पे replacement panel की DEMAND भेजी जा चुकी है। अब बात आती है कि इतना लेट क्यों हो गया कि तेईस एक दो हज़ार बीस को भेजा गया, अभी तक replacement panel नहीं आया। सबसे पॉइंट नोट करने वाली बात है दोस्तों, मैं क्लियर बता दूँ कि दोस्तों replacement panel की यहाँ से इंडेंट भेजी जाती है, इसके बाद वहाँ पे बहुत सारे अप्रूवल प्रोसेस में लगभग दो से तीन महीने का टाइम भी लग जाता है उस चीज़ को replacement panel देने में। तब तक दोस्तों यहाँ पे मार्च में आप सभी को पता है लॉकडाउन लग गई थी, ट्रेन बंद हो गई थी, इस वजह से इस replacement panel को होल्ड पे डाल दिया गया क्योंकि कोई भी अभी उस टाइम पे अर्जेंट रिक्वायरमेंट नहीं थी, रेलवे बंद हो गई तो दोस्तों कोई अर्जेंट रिक्वायरमेंट बचती नहीं है। रिप्लेसमेंट उसी केस में आता है जब दोस्तों अर्जेंट रिक्वायरमेंट होती है डिवीजन को, तभी वो इतना जल्दी जल्दी प्रोसेस कराते हैं। अब दोस्तों अगर आप rrbajmer के कैंडिडेट्स होंगे तो आप सभी को पता है, जितनी बार आपने बोर्ड फ़ोन किया होगा तो यही बोलते होंगे कि अक्टूबर तक आपका replacement panel जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका और दोस्तों उसमें एक चीज़ और बोला गया होगा कि नॉन टर्नअप की पहले आएगी, बाद में जो छोड़ेंगे उनकी जगह पे बाद में आएगी। तो दोस्तों ये रीज़न यही है कि जो यहाँ पर रिप्लेसमेंट की DEMAND की गई है वो नॉन टर्नअप की ही DEMAND की गई है, क्योंकि उस टाइम तक इनको ये नहीं पता था कितने कैंडिडेट्स छोड़ेंगे कितने नहीं छोड़ेंगे, ये नॉन टर्नअप की डेटा है, तो इसकी DEMAND ऑलरेडी की जा चुकी है। तो दोस्तों उसका पहले आएगा, इसके बाद जो लेफ्ट होंगे ट्रेनिंग में उसकी बाद में आएगा, ऐसा यहाँ पे डेटा के अनुसार लगता है। तो दोस्तों वो फ़ोन कॉल भी बहुत सारे सही हैं, जो कि वहाँ पे बोला था कि अक्टूबर में हो सकता है दोस्तों अक्टूबर की जगह नवंबर दिसंबर हो जाए, क्योंकि ऐसी रिक्वायरमेंट अभी यहाँ पे है नहीं, क्यों क्योंकि आप सभी को पता है कि रेलवे बंद है तो ज़्यादा लोको पायलट की ज़रूरत नहीं है, इस वजह से डिले हो सकता है। बट जैसे ही रेलवे खुलेगी सबसे पहले जहाँ तक है अजमेर का यहाँ पे replacement panel आने की उम्मीद है। तो दोस्तों ये रही आज की मतलब जो वीडियो की अपडेट थी, I hope आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो में लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों बहुत ही अच्छी खुशखबरी है जिन कैंडिडेट्स का, खासकर rrbajmer वाले कैंडिडेट्स के लिए। बाकी जोन में भी दोस्तों सेम प्रोसेस ही होगा, हो सकता है पहले नॉन टर्नअप की रिप्लेसमेंट आए, इसके बाद जो ट्रेनिंग लेफ्ट करते हैं उनकी रिप्लेसमेंट आए, जो कि बहुत ही अच्छी खबर है, ताकि जो लोग बाउंड्री पे मतलब कि कम मार्क्स से वेटिंग में है उनका पहले क्लियर हो जाएगा, जो थोड़ा सा ज़्यादा मार्क्स है उनकी बाद में हो गया। और दोस्तों वो भी बात है कि होनी तो सबकी क्लियर है, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक अपना अपना का ख्याल रखिएगा। बाय।